दिल्ली के उत्तरपूर्वी लोकसभा जिले में पीस पार्टी के प्रत्याशी को मिला कई रास्टे पार्टी को समर्था सन्यूपत प्रैसवारता के दोरान दी गई जानकारी भाज़पा कांग्रेस और आम आदमी पार्टी जैसे खेमों में मचा हड़कम पीस पार्टी के लोकसभा मुस्लिम प्रत्याशी मिर्जा हाजी शाहिच चंगेजी के चुनाव लड़ने से कई राष्टे पार्टियों के बिगड़े समीकरण देखें हमारी इस रिपोर्ट में राजधानी दिल्ली की मुस्लिम बहुमुल्य मतेदाता लोकसभा सीट उत्तरपूर्वी जिले से गोशित पीस पार्टी के परत्यासी मिर्जा हाजी साहिच चंगेजी को कैई राष्टे पार्टीयों के राष्टे अध्यक्सों नहीं मोजपूर इस्तीत पीस पार्टी के कैम्प कारले में आयुजित एक प्रेस वारता कर पत्रकारों के सामने अपने समर्थन की गोशना की समर्थन देने वाली इन आट पार्टीयों में जन सोसिस समाज पार्टी के राष्टे अध्यक्स रमेच चन खड़क भारतिय नोजबान दल के राष्टे अध्यक्स डॉक्टर राजकरन हमदम अमन समाज पार्टी के राष्टे अध्यक्स एमडी नाजीर किसान पार्टी ओफ इंडिया के राष्टे महासचीप चरंजीत सिंग बहुजन समाज पार्टी के राष्टे अध्यक्स डॉक्टर ब इस मोके पर दिल्ली पीस पार्टी के दिल्ली पर्दिश अध्यक्स भी मुझूद रहे और यहां पर आज तक किसी पार्टी ने कोई टिकेट मसल्मानों को नहीं दिया जो सबसे बड़ा मत्यू है, हमारी जो तरक्की का रास्ता रोक रखा है इडि में बहुत बहुत जरूरी है तो आप पार्टी भी मुसल्मानों के बोड़ों पे लड़ लगए है कांग्रेजी मुसल्मानों के बोड़ों पे लड़ लगए है और भी जितनी पार्टें सब मुसल्मान बोड़ों पे लड़ लगए है लेकिन मुसल्मान समझ नहीं पा रहा है अपना बोड़ खुद देता जो मसाईल ऐसे मजदूर ही का है हमें तो दूसरे दर्जे का शेरी बना दिया है। कांग्रेस ने 70 साल में मुसल्मानों को मौडरन सडूल काश्ट बना दिया है। उसने वह काम करा रही है जो कभी किसी जमाने में दलित लोग किया करते थे। आज मुसलमान वो सारे काम कर रहे हैं तो हमें तो इससे उठने के लिए अपना आपको उठाना पड़ेगा और इसके लिए हमें एक जूट होना पड़ेगा यह मैं कोशिश कर रहा हूं कि हम सब एक जूट होकर के इस फाइट को लड़ें और इंशालला रिजल्ट बहुत बात हैं तो मुझे उबीद है वो लोग भी मेरा साथ देंगे और हम इंशालला फाइट बहुत बढ़िया लड़ेंगे इसमें हमारे साथ आठ पार्टियों के विकास है मैं पीस पार्टी दिल्ली परदेश का देख शूँ और आज जो यह प्रेस कॉंफरेंस की जा रही है इसमें हमने आठ पार्टियों का एक महागडबंदन बनाया है दिल्ली के अंदर जिसका नाम रख़ा है दिल्ली विकास महागडबंदन इसमें पीस पार्टी, भारती नौजवान दल, अमन समाज पार्टी, जन शोशिक समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी किसान पार्टी ओफ इंडिया इन आठ पार्टियों का नौजवान दल इन आठ पार्टियों का ये गड़ महा गड़बंदन हमने दिल्ली में बनाया है और हम दिल्ली में जो साथ सीटे दिल्ली लोग सभा की हैं उसमें हम सातों सीटों पर अलग अलग पार्टियों के लोग लड़ रहे हैं, इलेक्शन मिलकर लड़ रहे हैं, जिसमें पीस पार्टी उत्तर पूर्वी लोग सबाचेतर से अपने उम्मीदवार को जनाब हाजी मिर्जा शाहिद चंगेजी सहाब को पीस पार्टी ने पिर् पार्टियाशी वो बात में घोशित किये जाएंगे, और हम सब मिलकर चुनाब लड़ेंगे, हमारे जो इस गठबंदन का नाम है दिल्ली विकास महा गठबंदन है, हम सब एक दूसरे की तन, मन, धन से शयोग करेंगे और हिस्सेदारी लेंगे, और दिल्ली में सातों सीट हो चुकी है, परिशान हो चुकी है, जूट पर जूट बोलते हैं, और अब जूट इनका बिल्कुल भी नहीं चलेगा, क्योंकि जनता उनसे अवगत हो चुकी है, हम सब मिलकर चुनाब लड़ेंगे, और जनसों सी समाज पायटी पश्चमी उत्तर प्रदेश में अपना कं पायटिया हैं, और उनका मकाबला आप कैसे करेंगे, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, कि जितने भी जो बड़ी पायटिया हैं, इतने ही बड़े इनके जूट जोते, वो बिलकुल जनता के सामने आ चुके हैं, और जब जनता के सामने आ चुके हैं, तो जनता ह की इसका फैसला करेगी कि क्या सही है क्या गलत है और जनता हमारे साथ होगी क्योंकि हम जनता के बीच में सपनी सच्चाई के साथ अपने विकास के मुद्दों के साथ हमारे जो मुद्धे हैं आज आप देख रहे हैं कि गरीब, जो गरीब मजदूर किसान अपने बच्छे को प्राइबेट स्कूल में नहीं पड़ा सकता है क्यों कि प्राइबेट स्कूलों में फीसी इतनी महगी है कि वो नहीं भर सकता है तो हमारा मानना है कि देश के अंदर जब देश एक है तो एक ही सिक्षप राड़ी होनी चाहिए पीजेपी आमाधमी पार्टी या कांगरेस बाते तो बहती करते हैं अगर सिक्षप के मामले में सारे फेल सिक्षप किस तरीक confidently होनी चाहिए इनने नहीं पता इसलिए हम हम जो जोंटेंगे साजादर सिक्षा प्लच लेंगे सफाय पे देंगे चोड़ान पार्टी बाकि और राज्यों में भी अमण समाज पार्टे आमल समाज पार्टी उतारेगी मैं राश्टे परवक्ताब विवेड़ी कोमर भारतिय नोज़ुआ वंदल से आज जो महोल देश में क्रियेट हुआ है उसकी चुनोती का सामना करने के लिए हम सब एक विचार धारा पर आए हैं और उसी के लिए आज एक प्रेस कॉन्फरेंस करी जा रही है जिसमें हम सभी साथ ही सामिल हैं सब अपने अपने राजनिति की दलों से हैं राष्ट एद्रक्स भी है हमारे साथ तो जिस तरह से महोल आज देश में क्रियेट कर दिया गया है उसका सामना मिल के ही किया जा सकता है यह इस पष्ट है हम समर्थन नी हम एक साथ एक जुट हो कर लड़े हैं हम सभी पूरी दिल्ली के अंदर क्या भारत में भी बाहर सब मिलके लड़ेंगे और दिल्ली के अंदर पीस पार्टी के इस नोर्थ इस पर हम साथ लड़ेंगे हमारी नई दिल्ली सीट से चुनाव लड़ेंगे साथ दिल्ली से हमारे लड़ेंगे नोर्थ वेस्ट से चुनाव लड़ेंगे उत्तरपूरी दिल्ली में तो हम सपोर्ट को हैं पीस पार्टी के साथ इस पार्टी के साथ इस पार्टी उत्तरपूरी से जैंज्ट मैं चरंजी सिंग किसान पार्टी आफ इंडिया पूरे देश से वैशे उल्यक्शन लट रहे हो लेकिन जहां-जहां हमें यह सहयोगी हमें मिले जैसे चंगेजी भाई शाय चंगेजी जी हमारे बड़े पुराने मित्र हैं और पीस पार्टी की तरफ से यहां से एलेक्शन लट रहे हैं हम इनको पूरी तरह समर्थन देंगे यहां पर और इसके अलावा भी हम इनको जो भी हमारी मदद की जरूरत पड़ेगी वो सभी परकार की मदद हम इनकी करेंगे में बाद यह सभी जानते हैं कि जो देश का महौल है वो 1947 से लेकर अब तक अगर मैं कहूँ तो मुझे इस देश में भारत देश में अभी तक एक भी ऐसा लीडर नजर नहीं आया है जिसने देश की जनता के लिए कुछ किया हो देखिए लोग कहते हैं तरक्की हो रही है तरक्की हो रही है तरक्की हो रही है मैं नहीं मानता किसी परकार की कोई तरक्की हुई है 1947 में हमारे रुपए की कीमत एक डालर के बराबर थी आज हमारे रुपए की कीमत करीब 71 परतीशत नीचे है तो हम लोग बात करते हैं GDP 6% उपर चली गई या हमने इतने परतीशत इस प्रेस कॉंफरेंस के माध्यम से जहां पीस पार्टी परतियासी को मजबूती परदान हुई है वहीं दूसरी तरफ अन्ने पार्टीओं में खलवली मजगी है अब देखना होगा कि लोग सबा चुनाव में अन्ने पार्टीयां किन उमीदवारों पर चुनाव संदीब कुमार के साथ परिन सोलंग की तेज निखाएं दिल्ली मुर्य ओजया हुआएं दिल्ली